नमस्कार दोस्तों, आज की नई वीडियो में आपका बहुत बहुत स्वागत करते हैं। मेरा नाम है रविंदर। दोस्तों आज की वीडियो में बात करने वाले हैं एयरटेल कंपनी के तीन पॉपुलर रिचार्ज प्लान हुए बंद। सबसे पहला रिचार्ज प्लान है आपका निन्यानवे रुपए का, इसके बाद दूसरा रिचार्ज प्लान है एक सौ नौ रुपए का और तीसरा रिचार्ज प्लान है एक सौ ग्यारह रुपए का। ये वो रिचार्ज प्लान है जिनको कराकर कस्टमर अपनी सिम को एक महीने तक चालू रख सकते थे, जिंदा रख सकते थे। लेकिन दोस्तों यहां पर एयरटेल कंपनी द्वारा यहां पर ज्यादातर सर्कलों के अंदर इन रिचार्ज प्लानों को बंद कर दिया गया है। मेरे पास व्हाट्सएप पे काफी लोगों ने मैसेज किया कि सर हमारे सर्कल में एयरटेल का निन्यानवे रुपए का रिचार्ज नहीं हो रहा है। तो दोस्तों यहां पर जब मैंने अपने एयरटेल मित्रा ऐप में चेक किया, एयरटेल thanks app में चेक किया, तो मेरे सर्कल में फिलहाल ही अभी चालू है। लेकिन मैंने काफ़ी सारी इसके बारे में जानकारी जुटाई तो यहां पर पता चला है कि ज़्यादातर जो सत्तर परसेंट सर्कलों के अंदर नाइन्टी नाइन रुपीज़ का, एक सौ नौ रुपये का और एक सौ ग्यारह रुपये का रिचार्ज प्लान बंद हो चुका है। तो दोस्तों बंद होने के बाद अब यहां पर ग्राहक के नंबर पर सिम चालू रखने के लिए कम से कम कौन से रुपए का रिचार्ज करना होगा। तो यहां पर सबसे पहला रिचार्ज है एक सौ पचपन रुपए का। यदि कस्टमर अपने नंबर पर एक सौ पचपन रुपए का रिचार्ज कराएंगे तो यहां पर कस्टमर को अनलिमिटेड कॉल, लोकल एसटीडी और रोमिंग यहां पर दी जाएंगी। प्लस ग्राहक को इसमें वन जीबी डेटा दिया जाएगा और यहां पर तीन सौ एसएमएस इस रिचार्ज प्लान में दिए जाएंगे और इसकी वैधता होगी पूरे चौबीस दिनों के लिए। अनलिमिटेड कॉल है, एक जीबी डाटा, ओनली एक जी जीबी डाटा यहाँ पर दिया जाएगा, तीन सौ एसएमएस है और चौबीस दिन वैधता है। इसके बाद दोस्तों दूसरा जो रिचार्ज प्लान निकल के आता है वो है वन सेवेंटी नाइन रुपीज़ का। यदि ग्राहक अपने सिम कार्ड पर एक सौ उनासी रुपये से रिचार्ज करेंगे तो यहाँ पर ग्राहक को अनलिमिटेड कॉल दी जाएगी, लोकल एसटीडी रोमिंग प्लस इसमें दो जीबी डेटा दिया जाएगा ग्राहक को और तीन सौ एसएमएस इस प्लान के अंतर्गत ग्राहक को मिलेंगे और इस प्लान की वैधता होगी पूरे अट्ठाईस दिनों के लिए। तो दोस्तों मुझे कमेंट करके जरूर बताएं क्या आपके सर्कल में ये रिचार्ज प्लान चालू है या नहीं है। नाइन्टी नाइन रुपीज़, एक सौ नौ रुपये और एक सौ ग्यारह रुपये। मैं आपको बता दूं मेरे सर्कल में फिलहाल ये रिचार्ज प्लान चालू है, लेकिन ज़्यादातर सर्कलों में ये रिचार्ज प्लान बंद हो चुके हैं। इनकी जगह पर अब ग्राहक को एक सौ पचपन रुपये का रिचार्ज कराना होगा या एक सौ उनासी रुपये का रिचार्ज कराना होगा। तो दोस्तों वीडियो कैसा लगा है कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताएं। मैं लेता हूं इजाजत, मिलेंगे आपसे फिर किसी नई वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।